कैसे हैं आप सब लोग स्वागत है आपका मेरे चैनल मेरी सता आरोही में तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे माचा टी के बारे में यह माचा टी क्या होती है यह दूसरी ग्रीन टी से कैसे डिफरेंट होती है इसके हेल्थ बेनेफिट क्या है इसको बनाने का तरीका क्या ये ही सब हम इस वीडियो में जानेगे. तो सबसे पहले हम बटाएंगे कि माचा टी होती क्या है. जितनी भी टीज होती है, जितनी भी green tea होती है, black tea होती है, सब भी हमें इक ही leaves से मिलती है सिर्फ इनको जो harvest करने का तरीका होता है, वो ही इन सब टीज को एक दूसरे से different बनाता है तो माचटी में होता क्या है इसको हार्वेस्ट करने से 25 से 30 दिन पहले इसको डारेक्ट सनलाइट से हटा लिया जाता है यानि इसको कवर कर दिया जाता है इससे क्या होता है इसका जो क्लोरोफिल कंटेंट होता है उसका प्रोडक्शन बढ़ जाता है इससे और भी एक और फा जो हाई क्वालिटी माचा टी होती है वह एकडम पाउडर जैसी फिलिंग देती है और डार्क ब्राइट कलर की होती है अब जानते हैं माचा टी के जो हेल्थ बेनिफिट होते हैं वह क्या-क्या होते हैं जो माचा टी होती है वो रेगुलर जो आपकी ग्रीन टी होती है उससे 10 गुना जादा एफेक्टिव होती है उसमें 10 गुना जादा एंटियोक्सिडेंट होते है यानि आपकी एक कप माचा टी आपके 10 ग्रीन टी के कब्स की तुलना में होती है यानि एक कप माचा टी आपके 10 ग्रीन टी के benefit लिये रखती है जो माचा टी होती है वो आपके जो शरीर में free radicals होते हैं उनको stabilize करने का भी काम करती है अगर माचा टी को आप अपनी daily diet में include करते हैं तो उससे क्या होता है आपका जो antioxidant intake होता है वो बढ़ जाता है जो आपका cell damage होता है आपकी body में उसको भी prevent करता है और उससे जो आपकी जितनी भी body में आपकी chronic disease होती है उसको रोकने का काफी हद तक कम करने का भी काम कर सकता है आपको फायदा कर सकता है माचा टी आपके liver को protect करती है और जो हमारी अज़ादा age के जो लोग होते हैं उनकी जो brain functioning होती है उसको improve करने का काम करती है जो माचा टी का जो एक well known benefit है वो ये है कि ये cancer prevention में आपकी help करती है यानि कहीं न कहीं ये आपकी जो cancer cell होती है उनको बनने से रोकती है स्टडीज में ये भी देखा गया है कि आपकी heart की health होती है उसको भी अच्छा रखती है तो हम ये कह सकते हैं जो माचा टी होती है वो जितनी भी आपकी टी होती है उनका सरदार है ये best tea है जो आप अपनी डाइट में एड कर सकते हैं अब बात करते हैं कि माचा टी आपकी health जो होता है आपका जो weight loss होता है उसमें कैसे help कर सकती है जो माचा टी का इंटेक होता है वो आपके metabolism को strong बनाता है जिससे आपकी fat burning capacity जो होती है आपकी fat burning जो आप exercise करते है उसको boost up कर देती है आपकी calorie जल्दी से burn होती है इसका मतलब यह नहीं है कि सिर्फ आप माचा टी पीएंगे तो आप पतले हो जाएंगे ऐसा बिल्कुल नहीं है यह टी सिर्फ आपकी help कर सकती है अगर आप regular exercise करेंगे अच्छी diet लेंगे और आप माचा को भी अपनी diet में include करेंगे तो आपको result जल्दी दिखाई देंगे किसी भी टी का आप कोई tea लेते हैं या कोई भी जो pills है आप वो लेते हैं अगर आपको कोई कहता है कि आप इससे सिर्फ पतले हो जाएंगे तो ऐसा नहीं है आपको regular diet और exercise की जरुरत होती है यह जो tea होती है यह सिर्फ आपकी help कर सकती है किसाथ तक आपको आपके जो आप exercise करते हो उसको बहतर result दे सकती है उसके साथ मिलके बट exercise and diet बहुत जरूरी है और एक और आखरी बात आप matcha tea को as a pre workout drink पी यूज़ कर सकते हैं जैसे कि coffee होती है अगर आप coffee drink करते हैं अपने workout से पहले तो क्या होता है coffee एकदम instant energy देती हमें पर जो matcha tea होती है वो थीरे थीरे से energy release करती है और आपको खुक नहीं लगने देती उस time पर जिस time पर आप exercise कर तो matcha tea best option है as a pre workout drink तो guys आप इसको try कर सकते हैं आप चलिए इसको बनाने का तरीका देखते हैं इसको बनाने का सही तरीका क्या है तो guys हम मैं आपको बताती हूँ कि आपको एक cup matcha कैसे बनानी है कितना लेना है इसमें मैं ये यूज़ कर रही हूँ टी ट्रंक की matcha आप कोई भी ब्रेंड ले सकते हैं Amazon पर बहुत दुनिया भर के ब्रेंड है तो एक cup matcha बनाने के लिए हम वन ग्राम के आसपास अंदाजे से इतना लेंगे इसको डालेंगे इसमें और फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी में लाएंगे और आप ध्यान रखिए पानी का जो टेंप्रेचर है वो 80 डिग्री से ज्यादा नहों आप कम भी रख सकते हैं और फिर इसको ऐसे हमें इसको डिजॉल्व करना है क्योंकि यह बहुत बारिक पॉडर होता है तो अगर आप इसको ठंडे पानी में डालेंगे या इसको ऐसे रिस्क नहीं करेंगे तो इसके थोड़े से लंप और थोड़े से दानेदार सी बनेगी चाहे आपको अच्छी नहीं लगेगी तो आप मेक्श कर देना है अगर आपको ज्यादा स्ट्रोंग माचा नहीं चाहिए या पहली बार पी रहे हैं तो आप पानी की मात्रा थोड़ी ज्यादा भी कर सकते हैं और चाय की मात्रा थोड़ी कम कर सकते हैं अपने स्वाद के नुसार उसे एड़्जस्ट कर सकते हैं